परिचय तुम अपने चारों तरफ अनेक प्रकार के जीव जन्तू तथा पौधे देखते हो। ये सभी विभिन आकरिती तथा आकार के होते हैं, तथा दिखने में एक दूसरे से बिलकुल भिन होते हैं। लेकिन इन सभी में एक चीज समान होती है, ये सभी जीवन की छोटी इकाई अर्थात कोशिका से मिलकर बने होते हैं, इसलिए इस मोड्यूल के अंतरगत हम कोशिका तथा उसकी संदचना के बारे में अध्ययन करने जा रहे हैं। उद्देश्य गेंद्रक तथा कोशिका द्रव्य की सनचना तथा कारियों का वर्ण करना। कोशिका का परिचय कोशिका जीवन की मूलभूत, संदचनात्मक तथा क्रियात्मक इकाई है, प्रयोग। प्यास का एक छोटा टुकड़ा लो तथा चिम्टी की साहता से उसकी जिल्ली उतारो। इस जिल्ली को तुरंत पानी वाले वौज किलास पर रखो। एक काँच की स्लाइट लो, अब इस पर पानी की एक बूंद रखो, तथा वौज किलास में रखी जिल्ली के इस छोटे से टुकड़े को इस स्लाइट पर रखो। अब इस टुकड़े पर एक बूंद आयोडीन फिलियन की रख कर सुई की साहता से इसे कवर स्लिप से ढख दो। अब इस लाइट को पहले कम शक्ति वाले तथा बाद में अधिक शक्ति वाले संयुक्त सूक्ष्म दर्शी की साहता से देखो। ये सभी सनचनाएं एक दूसरे के समान होती हैं। कोशिका की खोज कोशिका की खोज सर्व प्रथम किसने की? कोशिका की खोज सर्व प्रथम रॉबर्ट हुक ने सन 1665 में की थी। उन्होंने प्राथमिक सूक्ष्म दर्शी की साहता से कौर्क की पतली काट का परिक्षन किया, तथा पाया कि इनमें अनिक छोटे छोटे प्रकोश्ट हैं, जिसकी सनचना मदुमक्खी के छत्ते जैसी प्रतीत होती है। रॉबर्ट हुक ने इन प्रकोश्टों को कोशिका का नाम दिया। प्रथम जीवित कोशिका की खोज, ल्यूवेन हक ने सन 1674 में की थी, उन्होंने उन्नत सूक्ष्म दर्शी की साहता से तालाप के जल्बें इस कोशिका का अवलोकन किया। उल्लेकनिये वैक्यानिक रॉबर्ट ब्राउन सन 1831 में उन्होंने कोशिका के भीतर केंद्रक की खोज की थी। J.E. पुरोकन्ज सन 1849 में उन्होंने कोशिका के तरलपदार्थ को प्रोटोप्लाज्म नाम दिया। स्लीडन तथा स्वान सन 1838 तथा सन 1849 में इन दोनोंने कोशिका सिध्धान्थ को प्रतिपादित किया। इस सिध्धान्थ के अनुसार सभी पौधे तथा जनतु कोशिकाओं से मिलकर बने हैं, तथा कोशिका जीवन की मूलभूत एकाई है। विर्चो सन 1855 में इन्होंने कोशिका सिध्धान्थ को आगे बढ़ाया। उन्होंने बताया कि सभी कोशिकाओं पूर्व फर्ति कोशिकाओं से मिलकर बनी होती हैं। जीवों के प्रकार जीव दो प्रकार के होते हैं। एक कोशिक जीव तथा बहु कोशिक जीव। एक कोशिक जीव में एक कोशिका से पूरे शरीर का निर्मान होता है। उधारण, अमीबा, क्ले मिटो मोनास, पैरामीशियम तथा बैक्टीरिया। बहु कोशिक जीवों में अनेक कोशिकाएं समाहिद होकर विभिन कारियों को संपन्न करने हिदू, विभिन अंगों का निर्मान करती हैं। उधारण, कुछ फंजाई यानि कवक, पौधे तथा जन्तू। प्रतिक जीवित कोशिका में कुछ मूलभूत कारे करने की शमता होती है। जो सभी सजीवों का गुण है। उधारण के लिए हिर्दय की कोशिकाएं रुधिर को पंप करती हैं। अमाशे की कोशिकाएं भोजन का पाजन करती हैं इत्यादी। प्रतिक कोशिका की भीतर कुछ निश्चित विशेश खटक होते हैं, जिन्हें कोशिका अंगक कहते हैं। प्रतिक कोशिका अंगक एक विशिष्ट कारे करता है, जैसे कोशिका में नए पदार्थ का निर्माण। अप्शिष्ट पदार्थों का निश्कासन आदी। कोशिका जिल्ली तथा उसके कारे कोशिका किस्से मिलकर बनी होती है? यदि हम कोशिका का अध्ययन सूख्ष्म दर्शी से करें, तो हमें लगभग प्रतिक कोशिकाओं में तीन गुण दिखाई देंगे. प्लैस्मा जिल्ली, केंद्रक तथा कोशिका द्रव्वे कोशिका के अंदर होने वाले समस्त क्रिया कलाब तथा उसकी बाहे परियावरण से पारस्परिक क्रियाएं इन्ही गुणों के कारण संभव है प्लैस्मा जिल्ली यह कोशिका की सबसे बाहरी परत है जो कोशिका के घटकों को बाहरी परियावरण से अलग करती है प्लैस्मा जिल्ली कुछ पदार्थों को अंदर तथा बाहर आने जाने देती है यह अन्ने पदार्थों की गधी को भी रोकती है कोशिका जिली को इसलिए वनात्मक पारगम्य जिली कहते हैं विसरण कुछ पदार्थ जैसे कारबन डायोकसाइट अथवा आकसीजन कोशिका जिली के आरपार विसरण प्रक्रिया द्वारा आ जा सकते हैं यह एक स्वाता प्रक्रिया है, जिसमें पदार्थों की गती उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर होती है। इस प्रकार विसरण कोशिकाओं के मध्धे तथा कोशिका तथा उसके बाहिव वतावरण के मध्धे गैसों के विनिमे में एक महत पुन भूमी का निभाती है। परासरण वरणात्मक पारगम्य जिल्ली द्वारा जल के अड़ों की गती होने की प्रक्रिया को परासरण कहते हैं। इस प्रकार परासरण में जल के अणू वरणात्मक पारगम्य जिल्ली द्वारा उच्च जल की सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर गती करते हैं। इस प्रक्रिया में विलियन तीन प्रकार का हो सकता है। तो जल परासरंड विधी द्वारा कोशिका के अंदर चला जाता है। तथा कोशिका फूल जाती है। ऐसे विलियन को अल्प परासरंड दाभी विलियन कहते हैं। अती परासरण दाबी विलियन यदि कोशिका के बाहर वाला विलियन अंदर के घोल से अधिक सांद्र है, तो जल परासरण द्वारा कोशिका से बाहर आ जाता है, तथा कोशिका सिकुड जाती है ऐसे विलियन को अती परासरण दाबी विलियन कहते है संपरासारी विलियन यदि माध्यम की सांद्रता ठीक कोशिका की सांद्रता के समान हो तो कोशिका जिल्ली से जल में कोई शुद्गती नहीं होती तथा कोशिका का आकार भी वही रहता है ऐसे विलियन को संपरासारी विलियन कहते हैं प्लैस्मा जिल्ली तथा उसके कारे प्लैस्मा जिल्ली के कारे परासरण द्वारा एक कोशिक स्वच जलिये जीव तथा अनेक पौधों की कोशिकाएं जल ग्रहन करते हैं पौधों की जणों द्वारा जल का अफशोशन भी परासरण का एक उधारण है इस प्रकार विसरन कोशिका की जीवन में जल तथा गैसों के आदान प्रदान की प्रक्रिया में महतपून भूमी का निभाता है कोशिका अपने परियावरण से पोशन भी ग्रहन करता है विभिन अणू एक प्रकार के परिवहन द्वारा कोशिका के अंदर तथा बाहर आते जाते हैं, जिसमें की ATP के रूप में उर्जा की आविशक्ता होती है प्रैस्मा जिली लचीली होती है तथा कारबनी काड़ों जैसे लिपिड तथा प्रोटीन की बनी होती है कोशिका जिली का लचीलापन एक कोशिक जीवों में कोशिका के बाहे परियावरन से अपना भोजन तथा अन्य पदार्थ ग्रहन करने में सहयता करता है ऐसी प्रक्रिया को endocytosis कहते हैं अमीबा अपना भोजन इसी प्रक्रिया द्वारा प्राप्ट करता है कोशिका भित्ती तथा उसके कारे कोशिका भित्ती पादब कोशिकाओं में एक और उभरी हुई बाहे परत कोशिका भित्ती पाई जाती है जोकी प्लैस्मा जिली के बाहर स्थित होती है पादब कोशिका भित्ती मुख्य रूप से सेलिलोज की बनी होती है सेलिलोज एक बहुत जटिल पदार्थ है और ये है पौधों को संदचनात्मक द्रिःता प्रदान करता है जब किसी पादप कोशिका में परासरन त्वारा पानी की हानी होती है तो कोशिका जिल्ली सहित आंतरिक पदार्थ संकुचित हो जाते हैं इस घटना को जीव द्रवे संकुचन कहते हैं कोशिका भित्ती के कारे कोशिका भित्ती कोशिका को उभार तथा मजबूती प्रदान करती है तथा पौधे, कवक तथा बैक्टीरिया की कोशिकाओं को अपेक्षा कृत कम तनू विलियन यानी आलप परासरन दाबी विलियन मे उसके विरुथ दबाव बना कर बिना फटे बनाय रखती है केंद्रक तथा उसके कारे केंद्रक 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 के चारों तरफ दोहरी परत का एक स्तर होता है जिसे केंद्रक जिली कहते हैं केंद्रक जिली में छोटे चिद्र होते हैं जिसमें से हूकर केंद्रक का पदार्थ केंद्रक के बाहर अर्थात कोशिका द्रव में जह पाता है केंदरक में गुंसूत्र यानि क्रोमोसूम पाय जाते हैं, जो की कोषिका विभाजन के समय छड़नुमा दिखाई पड़ते हैं। गुंसूत्र यानि क्रोमोसूम में आनुवांशिक गुण होते हैं, जो DNA यानि डी- sowyy यानि डी- tousy-ribonucleic अम्ल के रूप में माता-पिता से उनके संतिती में जाते हैं। गुण सूत्र यानी क्रोमोसूम DNA तथा प्रोटीन के बने होते हैं। DNA के क्रियात्म खंड को जीन कहते हैं। कोशिका जब विभाजित होने वाली होती है, तब ये गुण सूत्र क्रोमेटिन पदार्थ के रूप में वैवस्तित हो जाते हैं। कुछ जीवों जैसे बैक्टिरिया में कोशिका का केंद्री एक्षित्र बहुत कम स्पष्ट होता है, क्योंकि इसमें केंद्रक जिल्ली नहीं होती है। ऐसे जीवों को प्रोकेरियोट कहते हैं। जिन जीवों की कोशिकाओं में केंद्रक जिल्ली होती है, उन्हें यू केरियोट कहते हैं। केंद्रक के काट्रे केंद्रक कोशिकी ये जनन में महतपून भुमी का निभाता है, जिसके अंतरगत एक अकेली कोशिका विभाजित होकर दो नई कोशिकाओं का निर्मान करती है। यह कोश किये क्रिया कलापों को भी नियंतरित करता है। कोशिका द्रव्वे तथा उसके कारे कोशिका द्रव्वे प्लैजमा जिली के अंदर पाया जाने वाला तरल द्रव्वे है। इसके अंदर अनेक विशेशी क्रित कोशिका अंगक पाये जाते हैं। कोशिका के अंदर प्रतीक कोशिका अंगक अपना विशेश कारे संपन्न करता है। कोशिका द्रव्व के कारे कोशिका द्रव्वे में सभी कोशिका अंगक पड़े होते हैं। सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संग्षेप में दोहराएं कोशिका की खोज सर्व प्रथम रॉबर्ट हुक ने 1665 में की थी एकल अध्वा अनेक कोशिकाओं की उपस्तिती के आधार पर जीव दो प्रकार के होते हैं एक कोशिक जीव तथा बहु कोशिक जीव प्रतेक कोशिका की भीतर कुछ निश्चित विशेश घटक होते हैं जिन्हें कोशिका अंगक कहते हैं, जो की एक विशिष्ट कारे करते हैं। प्लैस्मा जिल्ली कोशिका की सबसे बाहरी परत है, जो कोशिका के घटकों को बाहरी परियावरान से अलग करती है। प्लैस्मा जिल्ली वनात्मक पारगम में जिल्ली की भाती भी वहवार करती है, क्यूंकि यह कुछ पदार्थों को अंदर तता बाहर आने जाने देती है, जबकि अन्य पदार्थों की गती को रोकती है। वनात्मक पारगम में जिली द्वारा उच्छ सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर जल की गती होने को विसरण कहते हैं पादप कोशिकाओं में एक और उभरी हुई बाहे परत कोशिका भित्ती पाई जाती है जो की प्लैस्मा जिली के बाहर स्थित होती है पादप कोशिका भित्ती मुख्य रूप से सलीलोस की बनी होती है जो की कोशिकाओं मजबूती प्रदान करती है केंदरक एक गूल या अंडाकार बिन्दु सद्रश संदचना है जो की प्रतेक कोशिका के केंदरके आसपास पाया जाता है यह कोश की ये जनन में महतपून भूमी का निभाता है तथा कोश की ये क्रिया कलापों को भी नियंतरित करता है कोश का द्रव्वे प्लेजमा जिली के अंदर पाया जाने वाला एक तरल द्रव्वे है इसके अंदर अनेक विशेशी कृत कोशी का अंगक पाये जाते हैं